नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा, hindi parakh में आपका स्वागत है। आज का विषय है प्रयोजनमूलक हिंदी। jssc ने 28 जनवरी को जो परीक्षा लिया था, hindi paper 2 का प्रश्न कुछ ज़्यादा ही आसान था। उम्मीद है कि इस बार जो परीक्षा होगी, चाहे सीजीएल का हो या सहायक आचार्य या लेडीज सुपरवाइजर का, उसके प्रश्न का स्तर अपेक्षाकृत कठिन होगा। इस संदर्भ में रामचंद्र शुक्ल का वह कोट्स याद आ रहा है, सूरदास वात्सल्य का कोना कोना झाँक आए हैं। इसी कारण सूरदास को वात्सल्य रस का सम्राट कहा जाता है। यदि आप परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो jssc के जो निर्धारित जो सिलेबस है उसका हर कोना कोना झांकना होगा, हर दृष्टिकोण से तैयारी करनी होगी, कहीं कोई कसर नहीं छोड़नी होगी, तभी जाकर आप परीक्षा में सक्सेस हो पाएंगे। प्रयोजनमूलक हिंदी के कई पार्ट्स में वीडियो आएंगे। इस वीडियो में अति संभावित महत्वपूर्ण तथ्यों को हाईलाइट किया गया है। तो आइए जानते हैं प्रयोजनमूलक हिंदी को। हिंदी भाषा के तीन विविध रूप हैं। पहला है सामान्य हिंदी, दूसरा है साहित्यिक हिंदी, तीसरा है प्रयोजनमूलक हिंदी। सामान्य हिंदी जो बोलचाल की जो हिंदी है, जो घर में बात करते हैं, मित्रों से बात करते हैं, शिक्षक से बात करते हैं, दुकानदार से बात करते हैं, तो वह सामान्य हिंदी हो गया। दूसरा है साहित्यिक हिंदी, कविता, कहानी, उपन्यास पढ़ते हैं, रस, छंद, अलंकार की जो शब्दावलियाँ हैं वह साहित्यिक हिंदी के अंतर्गत आता है। और तीसरा है प्रयोजनमूलक हिंदी, इसे विस्तार से हम आगे पढ़ेंगे। साहित्यिक हिंदी को सौंदर्य परक हिंदी कहा जाता है। प्रयोजन का अर्थ उद्देश्य होता है। हम सभी जो भी काम करते हैं तो हमारा उस कार्य के प्रति कोई न कोई उद्देश्य होता है। वह कार्य हम किसी न किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए करते हैं। और इसमें जो मूलक जो शब्द है उसका अर्थ होता है आधारित। हिंदी का एक ऐसा रूप जो किसी उद्देश्य पर आधारित होता है तो उसे हम प्रयोजनमूलक हिंदी कहते हैं। यानी हिंदी का जो रूप होता है, जो स्वरूप होता है, किसी न किसी उद्देश्य पर आधारित होता है तो वह प्रयोजनमूलक हिंदी कहते हैं। जब हम प्रयोजनमूलक हिंदी का नाम देते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे मस्तिष्क में यह प्रश्न उठता है, क्या कोई ऐसी भी हिंदी है जिसका प्रयोजन नहीं है, या कोई ऐसी भाषा है जिसका कोई प्रयोजन नहीं है, जिसका कोई उद्देश्य नहीं है। यहाँ पर एक बात आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ लेना चाहिए कि कोई भी ऐसी भाषा नहीं जिसका कि कोई प्रयोजन न होता हो, क्योंकि भाषा का सबसे मुख्य प्रयोजन भावों और विचारों की अभिव्यक्ति है, यानी कि भावों और विचारों का संप्रेषण है। किसी भी भाषा के माध्यम से हम अपने भावों और विचारों को दूसरे तक पहुंचाते हैं और दूसरे के भावों और विचारों को समझते हैं।
तो हिंदी की आगे प्रयोजनमूलक विशेषण लगाने का क्या प्रयोजन है, क्या उद्देश्य है, क्यों क्यों हम हिंदी को केवल हिंदी ना कह करके इसको हम प्रयोजनमूलक हिंदी कह रहे हैं, एक विशिष्ट नाम दे रहे हैं। प्रयोजनमूलक हिंदी केवल बातचीत की भाषा, वार्तालाप की भाषा, संप्रेषण की भाषा एवं साहित्य की भाषा न होकर के रोजगार परक की भाषा है। यह जीविकोपार्जन की भाषा है और यह भाषा और यह जो भाषा है यह जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में प्रयोग होने वाली भाषा है। प्रयोजनमूलक भाषा यानी हिंदी के एक प्रयोजन ना हो करके इसके बहुत सारे प्रयोजन हो जाते हैं। जब हिंदी के बहुत सारे प्रयोजन यानी उद्देश्य हो जाते हैं तो हम उसे प्रयोजनमूलक हिंदी कहते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि प्रयोजन किन किन क्षेत्रों में होता है और किन किन क्षेत्रों में हिंदी का प्रयोग किया जाता है और किस लिए किया जाता है। तो हिंदी जो है अभी वर्तमान समय में अगर हम बात करें तो वह तकनीकी भाषा हिंदी है, प्रौद्योगिकी की भाषा हिंदी है, विज्ञान की भाषा हिंदी है, आयुर्वेद की भाषा हिंदी है, कृषि की भाषा हिंदी है, जनसंचार की भाषा हिंदी है, दूरदर्शन की भाषा हिंदी है, आकाशवाणी की भाषा हिंदी है, समाचार पत्रों की भाषा हिंदी है, व्यवस्था क्रियाकलापों की भाषा हिंदी है, कार्यालयों की भाषा हिंदी है और हमारे देश की भाषा हिंदी है और हमारे देश के अनेक राज्यों की भाषा राजभाषा हिंदी है। हमारे देश की संपर्क की भाषा हिंदी है। हिंदी के जब एक से अधिक प्रयोग होने लगे तब इसे प्रयोजनमूलक हिंदी कहा जाने लगा। किसी भी भाषा को विकसित करना तथा उसके माध्यम से कार्य को आगे बढ़ाना प्रयोजनमूलक भाषा का प्रमुख उद्देश्य है। प्रयोजनमूलक हिंदी को हम कामकाजी हिंदी तथा व्यवहारिक हिंदी भी कहते हैं। इसे फंक्शनल लैंग्वेज के पर्याय के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। डॉक्टर मोटूरी सत्यनारायण की मान्यता है, जीवन की जरूरत की पूर्ति के लिए उपयोग में लाई जाने वाली हिंदी ही प्रयोजनमूलक हिंदी है। डॉक्टर बापूराव देसाई की मान्यता है, साहित्यिक भाषा सिद्धांत प्रस्तुत करती है तो प्रयोजनमूलक हिंदी प्रत्यक्ष व्यवहार। डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने प्रयोजनमूलक हिंदी के सात रूप माने हैं। पहला है बोलचाल की हिंदी, दूसरा व्यापारी हिंदी, कार्यालयीय हिंदी, शास्त्रीय हिंदी, तकनीकी हिंदी, साहित्यिक हिंदी, सामाजिक हिंदी। बोलचाल की हिंदी जो दैनिक जीवन में हम प्रयोग करते हैं तो उसे बोलचाल की हिंदी कहा गया। व्यापारी हिंदी, इसमें मंडियों की भाषा, सर्राफों की भाषा, दलालों की भाषा, सट्टा बाजार की भाषा आदि कई उपरूप हैं व्यापारी हिंदी।
कार्यालय हिंदी, कार्यालय भी कई प्रकार के होते हैं और उनमें भी भाषा के स्तर में कुछ अंतर होता है। शास्त्रीय हिंदी, विभिन्न शास्त्रों में प्रयुक्त भाषाएं भी शब्द के स्तर पर कुछ अलग हैं। इसमें संगीत शास्त्र, काव्य शास्त्र, भाषा शास्त्र, दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र, विधि शास्त्र आदि की जो भाषाएं हैं वह शास्त्रीय हिंदी है। पांचवा है तकनीकी हिंदी। इंजीनियरिंग, बढ़ईगिरी, लुहारी, प्रेस, फैक्ट्री, मिल इत्यादि की जो तकनीकी भाषा है वह तकनीकी हिंदी के अंतर्गत आता है। सामाजिक हिंदी, इसका प्रयोग सामाजिक कार्यकर्ता करते हैं। साहित्यिक हिंदी, इसमें कविता, कहानी, कला, साहित्य, नाटक की भाषा है। डॉक्टर दिलीप सिंह जी के अनुसार प्रयोजनमूलक के पांच रूप हैं। पहला है वैज्ञानिक और तकनीकी हिंदी, दूसरा है विधि की हिंदी यानी कानून की जो हिंदी है, कानून की जो शब्दावलियाँ हैं। तीसरा है प्रशासनिक कार्यालय हिंदी, चौथा है जनसंचार माध्यमों की हिंदी, इस इनके अंतर्गत प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जो शब्दावलियाँ हैं वह जनसंचार माध्यमों की हिंदी है। और पांचवा है वाणिज्य और व्यवसाय की हिंदी। प्रयोजनमूलक हिंदी का स्वरूप गत्यात्मक है। आवश्यकता अनुसार यह अपने स्वरूप में परिवर्तन करती रहती है। कार्यालय, व्यवसाय, संचार, राजनीति आदि क्षेत्रों में यही अभिव्यक्ति का माध्यम है। इसके बाद जानते हैं प्रयोजनमूलक हिंदी के तीन तत्व। पहला है पारिभाषिक शब्दावली, दूसरा है अनुवाद प्रक्रिया, तीसरा है भाषिक संरचना। प्रयोजनमूलक हिंदी में जो पारिभाषिक शब्दावली अंग्रेजी के टेक्निकल का हिंदी पर्याय है, पर इसका अर्थ है कला एवं शिल्प। पारिभाषिक शब्द वे शब्द होते हैं जिसकी अपनी एक निश्चित परिभाषा होती है या जिसको अर्थ की सीमा में बांध दिया गया है। जैसे आयकर, व्यक्ति या संस्था की आय पर सरकार के राजस्व विभाग द्वारा लगाए जाने वाला कर आयकर होता है। अन्य विभाग द्वारा लगाए जाने वाला कर आयकर नहीं होता है। तो इस आयकर की जो परिभाषा है एक अर्थ की सीमा में बांध दिया गया है। इसके बाद दूसरा है अनुवाद प्रक्रिया। अनुवाद प्रक्रिया में दो भाषाएं होती हैं, पहला है स्रोत भाषा, दूसरा है लक्ष्य भाषा। यदि अंग्रेजी में लिखी गई किसी कहानी का अनुवाद हिंदी में करना है तो स्रोत भाषा अंग्रेजी हुआ और लक्ष्य भाषा हिंदी हुआ। अनुवादक को स्रोत भाषा का अच्छा ज्ञान होना चाहिए और लक्ष्य भाषा पर भी उसका पूरा अधिकार होना चाहिए। अनुवाद की कुल आठ प्रक्रिया है। मान लीजिए कि कोई अंग्रेजी की कहानी है तो अंग्रेजी हो गया स्रोत भाषा और इसे हिंदी में अनुवाद करना है तो लक्ष्य भाषा हिंदी हुआ। इसके आठ भाग हैं, तो इसे हम एक डायग्राम से समझते हैं।
पहला है पठन, दूसरा है विखंडन, तीसरा है विश्लेषण, चौथा है भाषांतरण, पांचवा है संयोजन, छठा है पुनरीक्षण जिसे निरीक्षण भी कहा जाता है, सातवां है समायोजन और आठवां अंतिम है अभिव्यक्ति। मान लीजिए कि अंग्रेजी की कोई कहानी को हिंदी में अनुवाद करना है तो इसका पहला जो भाग है वह है पठन। पहला जो प्रक्रिया है वह है पठन। अनुवादक स्रोत सामग्री को अच्छी तरीके से वह पढ़ता है, कई बार पढ़ता है ताकि उस कहानी का अर्थ अच्छी तरह से समझ में आ जाए। इसके बाद दूसरा है विखंडन। इस प्रक्रिया में अनुवादक पढ़े गए कहानी या सामग्री को उसे वाक्यों में तोड़ता है और पूरे पाठ को एक बार में अनुवाद कर पाना संभव नहीं होता है, इसलिए उसे छोटे-छोटे खंडों में विभाजित किया जाता है। तीसरा जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, वह है विश्लेषण। इसमें अनुवादक कई खंडों में विभाजित पाठ का विश्लेषण करता है ताकि उसे किस प्रकार लक्ष्य भाषा में रखा जाए जिससे अर्थ और भाव का स्वरूप बना रहे। इसके बाद भाषांतरण है, चौथा है भाषांतरण। इसके बाद अनुवादक छोटे-छोटे खंडों में विभाजित अंशों का अनुवाद करता है। पांचवा है संयोजन। इसके बाद लक्ष्य भाषा में किए गए अनुवाद को सजाया जाता है, अरेंज किया जाता है संयोजन में। इसके बाद छठा है पुनरीक्षण। इसमें यह देखा जाता है कि कहीं कुछ छूट तो नहीं गया या इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश तो नहीं। सातवां है समायोजन। इसमें छूटे गए तथ्यों को जोड़कर भाव और अर्थ के अनुसार सजाया जाता है, अरेंज किया जाता है। आठवां है अभिव्यक्ति। इसमें अंतिम प्रक्रिया में लक्ष्य भाषा में अनुवाद को व्यक्त किया जाता है, लिखा जाता है। तो अनुवाद की कुल आठ प्रक्रिया हैं। इसके बाद जानते हैं प्रयोजनमूलक हिंदी के उद्देश्य। पहला उद्देश्य है सुयोग्य तथा परिपूर्ण दुभाषियों को तैयार करना जो शासन, संचालन तथा समाज की सेवा कर सके। दूसरा है विभिन्न भाषाओं के मध्य संपर्क सेतु का कार्य करना। तीसरा है भाषा के विभिन्न रूपों, शैलियों की जानकारी देना। हिंदी के द्वारा आदर्श अनुवादक तैयार करना। हिंदी भाषा के समन्वयात्मक स्वरूप से अहिंदी को भाषियों परिचित कराना। छठा है वैज्ञानिक और तकनीकी क्षेत्रों में हिंदी के अनुप्रयोग से परिचित कराकर उसमें योग्यता हासिल करना। साहित्येतर यानी साहित्य को छोड़कर गैर साहित्यिक तथा व्यवहारिक क्षेत्रों में राजभाषा के उद्देश्यों को सफल करने के लिए निपुणता और कौशल को विकसित करना। आठवां है दैनिक व्यवहार में प्रयुक्त हिंदी शब्दावली तथा मानक पारिभाषिक शब्दावली का बोध कराना। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। यदि चैनल पर पहली बार आए तो hindi parakh को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक और अपने साथियों के बीच शेयर करें।
नमस्कार।